Okto app पर आपने जिस भी समय अकाउंट बनाया था उस समय आपने जो भी login Password बनाए थे वो login Password आप भूल चुके हैं और फिलहाल जब भी आप अपने अकाउंट को login कर रहे हैं आप अपने अकाउंट को login नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपको Password याद नहीं है। सो Okto App के किस प्रकार से आप login Password Forget करेंगे, login Password किस प्रकार से बनाएंगे, कितने डिजिट के होने चाहिए। login नए Password बनाने का सबसे पहला स्टेप है आपको आपके मोबाइल फोन में Okto App इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद में आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा Okto App का। ऊपर आपको एक यूजर का लोगो दिखाई देगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपने पहले से अकाउंट बना रखा है, आप सिर्फ login Password भूले हैं, सो आपको यहाँ पर login का ऑप्शन मिलेगा, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में कुछ इस प्रकार का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन होगा मेल का यानी कि ईमेल का, दूसरा ऑप्शन होगा कॉइन डीसीएक्स का। सो अगर आपने ईमेल आईडी को यूज करके अकाउंट बनाया था सो फर्स्ट मेल वाला ऑप्शन आप चयन करेंगे, और अगर आपने कॉइन डीसीएक्स एक्सचेंज को यूज करके अपना अकाउंट बनाया था सो आप कॉइन डीसीएक्स एक्सचेंज का जो ऑप्शन आपको मिलता है इसको यूज करेंगे। सो फॉर एग्जाम्पल मैंने अपनी ईमेल आईडी को यूज करके अकाउंट बनाया था, सो मैं यहाँ पर ईमेल वाला ऑप्शन का चयन करूंगा। उसके बाद में मैंने जिस भी ईमेल आईडी को यूज करके अकाउंट बनाया था वो ईमेल आईडी यहाँ पर डालूंगा। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपने जो ईमेल आईडी डाली है उस ईमेल आईडी पे आपको ओटीपी भेजा जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको ओटीपी मिलेगा। जो भी ओटीपी आपको मिलता है वो ओटीपी आपको प्रोवाइड करवाना होगा। मुझे जो भी ओटीपी मिला है वो ओटीपी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और फिलहाल हमें Password तो नहीं पता है, सो Password तो हम डालेंगे नहीं। जस्ट आपको नीचे यहीं पर एक ऑप्शन मिलेगा जहां पर हम Password डालेंगे Forget Password का। आपको यहाँ पर Forget Password वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको एक पॉपअप निकल के आएगा जहां पे लिखा होगा to reset your password we need to verify your account. So आपको यहाँ कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद में वापस से आपका जो भी ईमेल आईडी है Okto App के साथ में रजिस्टर्ड वो ईमेल आईडी आप प्रोवाइड करवाएंगे एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपने फिलहाल जो ईमेल आईडी डाली है उस ईमेल आईडी पर आपको वापस से ओटीपी भेजा जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपको ईमेल मिलेगा। ईमेल में जो भी ओटीपी मिलता है वो ओटीपी आपको डालना होगा। मुझे जो भी ओटीपी मिला है ईमेल में वो ओटीपी मैं यहाँ डाल देता हूँ। जैसे मैं ओटीपी डालूंगा ओटीपी मेरा ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद में मुझसे यहाँ पर login पिन पूछे जाएंगे, तो जो भी आपके login पिन है वो आपको यहाँ डाल देने हैं। जैसे ही आप login पिन डाल देंगे नेक्स्ट स्क्रीन पर आपको भेजा जाएगा जो कि होगी नए Password सेट करने की। आप जो भी नए Password बना रहे हैं उसमें फर्स्ट जो अक्षर होना चाहिए वो आपका कैपिटल होना चाहिए, फिर स्मॉल होना चाहिए, उसके बाद में नंबर्स होने चाहिए, उसके बाद में करेक्टर्स होने चाहिए। सो कुछ इस प्रकार से आपको पासवर्ड बनाने हैं जो कि डेमो के रूप में आपको स्क्रीन पर भी दिख रहे हैं। सो आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर डालने होंगे। मैं जो भी नया पासवर्ड बनाना चाहता था वो मैंने यहाँ पर डाल दिए। उसके बाद मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको नेक्स्ट स्क्रीन पर लिखा हुआ मिल जाएगा कि आपका जो नया पासवर्ड है वो सेटअप हो चुका है। आपको यहाँ पर उसके बाद में कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। अब आपके द्वारा आपने आपके वॉलेट के पासवर्ड तो फॉरगेट कर लिए हैं, लेकिन अगर आप Okto App पर अपने अकाउंट को login भी करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपकी रिकवरी फ्रेज भी आपको प्रोवाइड करवाने होंगे, तभी आपका जो वॉलेट है वो login होगा। सो फॉर एग्जाम्पल आप अपने वॉलेट को login भी करना चाहते हैं, सो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं रिकवरी फ्रेज को डालने के। पहला ऑप्शन होता है कि आप अपने iCloud, अगर आप आईफोन यूज कर रहे हैं सो iCloud का ऑप्शन मिलेगा, और अगर आप एक एंड्रॉइड यूजर हैं सो आपको गूगल ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा। यह ऑप्शन आपको तभी देखने के लिए मिलेगा जब आपने अपने अकाउंट पर बैकअप सेटअप कर रखा होगा iCloud पर एंड गूगल ड्राइव पर। अगर आपने बैकअप को सेटअप नहीं कर रखा होगा सो नहीं दिखाई देगा। अगर आपने ऑफलाइन कर रखा है सो आपको यहाँ पर ऑटो रिकवरी फ्रेज वाला ऑप्शन ही मिलेगा। सो आप दोनों में से किसी भी ऑप्शन का चयन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि मैं यहाँ पर जो iCloud है इस ऑप्शन को यूज करना चाहता हूँ, सो मुझे यहाँ पर रिकवरी वॉलेट पे क्लिक करना होगा। थोड़ी देर मुझे वेट करना होगा एंड जो की होंगी मेरी वो इंपोर्ट हो जाएंगी ऑटोमेटिक एंड मेरा जो अकाउंट होगा वो रिकवर हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं डन पर क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं डन पर क्लिक करूंगा मेरा जो अकाउंट है वो login हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई कंफ्यूजन है या आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।